असलालेकुम स्टुडेंट्स क्लास थर्ड प्रेमरी स्प्जेक्ट मैथ आपक मारा प्लस और माइनस प्रेज नंबर 43 आपने बुक कर निका लिए 45 तो यहां पर क्वेश्चन दिये हैं जो हमें करने हैं तो क्वेश्चन नंबर वन दोस पिंसिल इस 15 संटीमेटर लांग जो 30 पिंसिल इस 8 संटीमेटर लांग तो क्वेश्चन बोल रहा है कि इन दोस की जो पिंसिल है वो है 15 संटीमेटर लांग लंबी है और जो 30 पिंसिल जो है वो 8 संटीमेटर है पूछ रहा है कि किस की पिंसिल लंबी है और कितनी लंबी है तो हमें क्या करना होगा यहां पर तो हमें यहां पर इसका सुलूशन लिखना होगा है हम पहले लिखेंगे इंदोज इंदोज पिंसिल कितनी है 15 संटिमीटर इसके बराबर है 15 संटिमीटर और 34 की पिंसिल किसके बराबर है जो 30 पिंसल किसके बराबर है 8 संटिमीटर अब यह कुछ रहा है यहां पर हमें किसकी पिंसल लंबी है और कितनी लंबी है तो यहां पर तो यह साफ दिखता है इंदोज की जो पिंसल है वो लंबी है जो 30 की पिंसल से तो अब यह पूछ रहा है कितनी लंबी है तो हमें यह तो हम लिखेंगे यहां पर फिफ्टीन माइनस करेंगे हम एट फिफ्टीन में से आठ जब हम माइनस करेंगे तो यह कितना बच चाएगा बचो साथ इसका मतलब है जो इंदोस की पिंसल है वो एट संटीमिटर लांगर है जो तीज पिंसल से है तो हम यहां पर लिखेंगे इंदोस पिंसल इस सेवन संटीमिटर लांगर लांगर दिन जो तीज पिंसल जो तीज पिंसल यहां पर यहां माइनस करने को मिला है तो अब दूसरा प्वेस्टन हम से पूछ रहा है तो प्वेस्टन नमबर सेटन जो है यहां पर वो है Ask your papa और ममी Price of 1 किलू साल्ट? Price of 1 किलू शुगर? Which one is most costly? How much more does it cost? वो अपने ममी या पापा से पुछो 1 किलू साल्ट की किमत कितनी है और 1 किलू शुगर किमत कितनी है चेषिनी का 1 किलू किस किमत में है और नमक का 1 किलू किस किमत में है तूफिर बताओ कॉन जयदा महंगा है किसकी किम्स जयदा है तो यहाँ पर Q2 का सलूएशन लखेंगे Q2 का सलूएशन लखेंगे हैं हम लखेंगे प्राइज आफ प्राइज आफ वन किलू साल्ट किसके बराव है स्पोज वन किलू साल्ट जो है वो है 20 रपीज रपीज 20 का तो अब हम लिखेंगे प्राइज आफ वन किलू शोगर तो किसके बरावर है रपीज 50 तो आप जो बोल रहा है विच वन इस मोस्ट कास्टी तो कौन सा महंगा है तो शोगर का जो किलू है वो 50 में है और सार का जो किलू है वो 20 में है तो इसका मतलब है शोगर जो है वो कास्टी है देन साल्ट तो हम लिखेंगे हम लिखेंगे यहां पर भी हमें हमें क्या करना होगा माइनस करना होगा हम यहां पर भी माइनस करना है हम लखेंगे 50-20 जब हम करेंगे तो कितना जाएगा पाइस मिनस्टर टू थरी इसका मतलब है शुगर जो है रपीज 30 शुगर रपीज 30 तर्टी तर्टी is more costly than salt तो शुगर जो है वह 30 रुपीज महंगी है सॉल्ट से तो इसके बाद question no.3 जो है हमारा वह है question no.3 राजा कुकर चपाटी इन 25 minutes then he made dal in 15 minutes how much time did he take to cook both things question पूछ रहा है राजा जो है जैसे यहां पर यह दिखाय हुआ है और चपाटी बनाता है 25 minutes में और दाल बना रहा है वह दाल बनाने में 15 minutes लगते हैं तो अब बोल रहा है how much time did he take both तो यह दोनों चीज़ें बनाने में उसे कितना time लगेगा तो यहां पर हमें plus करना होगा 25 और 15 को तो जितना भी आएगा तो वह उतना time लगेगा राजा को यह दोनों चीज़ें बनाने में तो यह आपका homework होगा जो आपको यह question जो है यह खुद करना होगा तो इतना clear है next हम अगली class में next question करेंगे आज इतना ही अल्ला हाफिज